सुआगे तो बाई लूग अप सभी का फिर से मेरे चैनल की एक और निव वीडियो में सो आज किस वीडियो के अंदर अप सभी को मैं बताने वाला हूँ कि आप लोग इन्विजिबल नेम फ्रिफेर के अंदर के से लिख सकते हों तो इन्विजिबल नेम लिखने के लिए सबसे पहले तो आप लोगों को समझना पड़ेगा कि इन्विजिबल नेम लिखते कैसे है और ये वार कैसे करता है तो अब लोगों को बता दो कि invisible type के name लिखने के लिए कुछ invisible type के box होते है जिन सारे box को हमें freefair के name के अंदर जाके paste करना पड़ता है copy करके और paste करने के बाद confirm करते ही invisible type का name बन जाता है दिक्त अभी यहाँ पर आएगा कि कोई भी बन्दा अगर उसी चीज़ को दूबारा करेगा जैसे कि box को कोपी करके freefair के name के अंदर paste करेगा invisible name रखने के लिए तो उसका जो name है वो invisible नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर nickname already exist भी दिखा सकता है और कुछ और भी problems दिखा सकता है बाकि attention मतलो यह सारे problems का solution इस बोड़ो के अंदर आप लोगों को में बताऊंगा and best तरीका बताऊंगा जिसे आप लोग आराम से invisible type का name लिख पाऊगे freefair के अंदर तो सबसे पहले आप लोगों को अपने phone का Chrome browser app है उस app को आप लोगों को open करना है and open करने के पपए just google पे आप लोगों को लिखना है Unicode 3164 so इस code को आप लोगों को search करना है और इस code के बारे में आप लोगों को पहले से ही पता होगा क्योंकि आप लोगों ने पहले भी यूज किया है इस code को space के लिए and just इस website के उपर आप लोगों को tap करना है so tap करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे कुछ इस तरह के invisible type के box देखेगा इस box को आप लोगों को copy कर लेना है so just इस को उपर long tape करना है और करते ही यह copy का option आ जाता है so यहाँ से मैं copy कर लूँगा and copy करने के बाद मैं जाओंगा game के अंदर and जाने के बाद name वाले section पे जाके कुछ इस तरह से मैं यहाँ पे paste कर दूँगा so यहाँ पे एक invisible type का box मैंने यहाँ पे paste कर दिया है and अभी जाओंगा मैं फिर से chrome browser के अंदर and जाने के बाद अभी मैं back करूँगा and यहाँ पे अगर आप लोग नीचे आओगे तो यहाँ पे भी बहुत सारे codes आप लोगो दिखने को मिलेंगे so यहाँ पे देख सकते हो and अभी मैं क्या करूँगा यहाँ पे एक codes है जैसे की देख सकतो हूँ Unicode Uplus 280F so इसके उपर मैं टेप करूँगा and टेप करने के बाद मैं फिर से उसी website के उपर टेप करूँगा and टेप करने के बाद यहाँ पे देख सकतो चायर डॉट वाला एक invisible type का box दिख रहा है इसको मैं copy कर लूँगा so just long tap करूँगा and long tap करते ही यह copy का option आजाता है so यहाँ से मैं copy कर लूँगा and जाऊँगा मैं फिर से game के अंदर and आप लोग ध्यान से समझना मैं क्या कर रहा हूँ अभी so just इसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर दूँगा and paste कर देने के बाद मैं okay करूँगा and अभी जाऊँगा मैं फिर से chrome browser के अंदर and आप लोग एक दो बार paste करके confirm करके देखना अगर invisible type का name बन जाता है तो सही है अगर नहीं बनता तो आप लोग फिर से chrome browser के अंदर आना तो जब तक नहीं बनता आप लोगो को new code को try करते रहना है जैसे कि मैं फिर से back करूँगा and back करने के बाद नीचे आऊँगा तो यहाँ पे और भी कुछ codes के name आप लोगो को already show होंगे जैसे कि देख सेकते हो और मैं last में आप लोगो को कुछ invisible type के box के मतलब इन सारे codes के name भी विदे दूँगा तो आप लोगो विडियो को last तक देखना and यहाँ पे और भी कुछ codes है जैसे कि देख सेकतो unicode u plus 2811 वाला है तो इसके उपर मैं टेप करूँगा बहुत सारे codes आप लोगों को मिल जाएंगे इस type के तो इसी से ही invisible type का name बनता है तो आप लोगों का जब तक invisible type का name नहीं बनता तो आप लोगों को try करते रहना है मतलब box को copy करके name के अंदर paste करना है एक बार paste करना है या दो तीन बार आप लोग पेस्ट कर दो और उसके बाद confirm करके देखो अगर नहीं बनता invisible type का name तो दूसरा code को try करना इस तरह से आप लोग invisible type का name रख पाऊगे तो आप लोगों को मैं और कुछ codes के name भी दिखा देता हूँ इसके उपर मैं टेप करूँगा यहाँ पे देख सकते हो, दो डॉट्स वाला बोक्स है इसके उपर में मैं टेप कर लूँगा और कोपी कर लूँगा कोपी करने के बाद जाऊंगा मैं फिर से गेम के अंदर यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर दूँगा और आप लोग एक काम कर सकते हो जो कि एक ही बॉक्स को आप लोग एक काम करना किसी कूट के बीच में या लास्ट में दो तीम बार इस तारह से आप पेस्ट करना मतलब निकनेम अलरडी एक्जिस्ट प्रोब्लेम नहीं आना चाहिए अलग अलग टाइप का कूट करते रहना है अप लोगों को जब तक नहीं होता अप लोगों मतलब यह मत समझना कि इंविजबल टाइप का नेम नहीं बनेगा ज़रूर बनेगा अप लोगों को ट्राइ करते रहना सो मैं जस्ट यहां पर दो भर पेस्ट करूंगा इस कूट को यहां पर फिर से जाओंगा मैं गेम के अंदर मतलब सोरी कूम ब्रोज हैं नहीं नहीं को एक हैं यहां पर आने के बाद में यहां पर पेस्ट कर दूगा तो इस तरह से Free Fire के अंदर Invisible Type के नेम लिखते हैं जब तक आप लोगों का Invisible Type का नेम नहीं बनता आप लोग इस तरह से Code को Try करते रहना है बहुत सरे अलग-अलग Type के Code के नेम आते हैं So Copy करना है और Free Fire के अंदर Paste करना है उसके बाद Confirm करना है अगर हो जाता है तो सही है अगर नहीं होता तो आप लोग Back करना और नीचे आना यहाँ पर बहुत सरे अलग-अलग Type के Code के नेम आप लोगों को मिल जाएंगे Tap करना है और उसके बाद मतलब यहाँ पर इस Code को मैंने अलरड़ी Paste मतलब कर दिया है तो नीचे आऊँगा यहाँ पर देख सकते हो एक New Code से तो अलग-अलग Type के New Code आते रहेंगे आप लोगों को उसी Code को Paste करना है तो यहाँ पर मैं जाऊँगा नीचे स्क्रोल करूँगा और यह वाला जो Code है इसको मैं Copy कर लूँगा तो इसको भी मैंने शायद Copy कर लिया है तो नीचे आऊँगा एंड यू ग्लास 2802 इसको मैंने Paste नहीं किया है तो टेप करूँगा यहाँ पर देख सकता हो है एक डॉट वाला बॉक्स है तो इसको मैंने Copy नहीं किया है तो लॉट टेप करूँगा इसके उपर यह Copy हो जाएगा फिर से जाओंगा गेम की अंदर और नहीं होले जगे पे आके कुछ इस तरह से Paste कर दूँगा अगर फिर भी नहीं होता तो आप लोग एक काम कर सकते हो उसी Code को आप लोग दो बार Paste कर सकते हो तो जब भी आप लोगों का निक्नेम अलड़ी एक्जिस्ट प्रोब्लेम आता है तो आप लोगों को दूसरा कुछ ट्राइ करते रहना है और आप लोगों को में जो समझाने की कोशिश कर रहा हूं आप लोगों को समझ में आया गया होगा जितने भी कूट से आप लोगों को यहापे मिल जाएंगे रिसेंट पे और मैं स्क्रीन पे भी आप लोगों को में दे दूँगा बस बाई लोग यह था आज का वीडियो और कोई भी अगर आप लोगों मन में क्वेक्शन है तो आप लोग नीचे कोमेंट कर सकते हो और मेरे को इंस्टाक्राम पे भी आके मिसेज कर सकते हो और बकि यह था आज का वीडियो और मिलते है किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट विडियो के साथ तब तक के लिए सब को बाई बाई